स्वागत है दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप देख सकते हैं एसटीटी से जुड़ा हुआ एक अपडेट है। बिहार बोर्ड की एसटीईटी मेधा सूची को कहा अवैध। देखिए क्या कहा यहाँ पे। टीईटी शिक्षक संघ के प्रदेश संयोजक अमित विक्रम ने प्रेस वार्ता में टीईटी परीक्षा में हुए मेरिट लिस्ट घोटाले के लिए मेरिट लिस्ट घोटाले के लिए बिहार बोर्ड को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि बिहार में क्या कहा है, ठहराते हुए कहा है कि बिहार बोर्ड ने अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर मेधा सूची प्रकाशित की है, जबकि मेधा सूची जारी करने का अधिकार नियोजन इकाइयों को है। मेधा सूची जारी करने में बिहार बोर्ड और बेल्ट्रॉन ने मिलकर भारी धांधली की है। जो सफल छात्र हैं उन्हें मेरिट लिस्ट में मेरिट लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। जो असफल छात्र जो असफल छात्र थे उन्हें मेरिट लिस्ट में घुसा दिया। उन्होंने कहा कि 12 मार्च 2021 को जारी रिजल्ट से रिजल्ट में बिहार की कुल 12 विषयों के परीक्षाफल में पेपर वन जो कि माध्यमिक शिक्षकों के लिए है उसमें कुल सोलह हज़ार छः सौ अड़सठ और पेपर टू जो उच्च उच्च माध्यमिक शिक्षकों के लिए है उसमें आठ हज़ार पाँच सौ इकतीस अभ्यर्थियों का अभ्यर्थियों को ही क्वालिफाई दिखाया गया है। ठीक इतने ही अभ्यर्थी को मेरिट लिस्ट में भी दर्शाया गया है। रिक्त सीटों की संख्या भी उतनी ही है। ऐसे में सवाल उठता है कि जब कुल पच्चीस हज़ार चार सौ निन्यानवे अभ्यर्थी क्वालिफाइड थे और पच्चीस हज़ार चार सौ निन्यानवे ही मेरिट लिस्ट में थे, तो आखिर जो क्वालिफाइड थे वह मेरिट लिस्ट से बाहर कैसे हो गए। कहने का मतलब था कि जैसा बताया जा रहा है कि 12 मार्च को जितने नंबर क्वालिफाइड वाले थे उतना ही नंबर मेरिट लिस्ट में थे, ऐसा विभाग के द्वारा बताया गया था। लेकिन बाद में जब यही उनको रिजल्ट आया तो यहाँ पर अस्सी हज़ार अभ्यर्थी को क्वालिफाइड दिखा दिया गया और जितना सीट था उतना को मेरिट में दिखा दिया गया। इसी को लेकर विवाद चल रहा है। तो जो क्वालिफाइड थे वह मेरिट लिस्ट से बाहर कैसे गए? यह मेरिट लिस्ट पूरी तरह से अवैध है। संघ इसके खिलाफ हाईकोर्ट में मुकदमा दायर करेगा और और माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक सेवा नियमावली 2020 के आधार पर नियोजन की प्रक्रिया पूरी करने की मांग करेगा। साथ ही सरकार एक उच्च स्तरीय कमेटी बैठाए जो एसटीटी के मेरिट लिस्ट जारी करने में हुए घोटाले की जांच करे।